तो दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे दो अक्षर वाले हिंदी शब्दों को अंग्रेजी में कैसे लिखते हैं। जैसे कि आपने व्हाट्सएप या अदर कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अगर चैटिंग की होगी तो वहाँ पे हम जिस तरह का इंग्लिश लिखते हैं, आई मीन रोमन इंग्लिश लिखते हैं, तो कभी-कभी हम नहीं लिख पाते हैं। तो हमने क्या किया है, एक सीरीज चलाया है, ये पहला पार्ट है। इसमें हम लोग पहले छोटे-छोटे शब्दों को इंग्लिश में लिखना सीखेंगे और धीरे-धीरे मॉडरेट, उसके बाद हाई लेवल का अंग्रेजी सीखेंगे, ठीक है। अब इन दो हिंदी शब्दों को इंग्लिश में लिखने से पहले हमें कुछ बेसिक बातों का नॉलेज होना चाहिए। जैसे कि आपको बारह खड़ी आना चाहिए, अगर नहीं आता है तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है, आप इन्हें पढ़ लें और इसे हो सके तो इसे नोट कर ले और याद कर ले, ठीक है। उसके बाद आपको ओ आ से लेकर यरलवा तक का पूरा अंग्रेजी आना चाहिए, जैसे ए से ओ, डबल ए से आ, आई सर से डबल ए से दीर्घ, यू सर सो और डबल ओ से दीर्घ। उसके बाद आप आसानी से लिख पाएंगे इसका इंग्लिश, ठीक है। ये तो बिल्कुल आना ही चाहिए, ये तो कंपलसरी है। जैसे कि ए से आ, आई से छोटी की मात्रा, डबल ए से बड़ी की मात्रा, यू से हर्षु, डबल ओ से दीर्घ, ई से ए, ए आई से आई, ओ से ओ, ए यू से औ, ए एन से चांद बिंदु, ए एन से और ए एस अ, ठीक है। ये तो आना चाहिए आपको, ठीक है। अब चलिए सीखते हैं। तो पहला शब्द है सच, इसको कैसे लिखेंगे? तो पहले सौ का इंग्लिश जानते होंगे आप। सौ का इंग्लिश क्या होता है? एस। क्या होता है? एस। अब इन दोनों शब्दों के बीच में, दोनों अक्षरों के बीच में कोई मात्रा नहीं है, तो हम इसकी जगह ए लगा देंगे। अगर मात्रा नहीं भी है फिर भी हम यहाँ पे ए लगा देंगे। तो सौ से हो गया, सौ का इंग्लिश हो गया एस, ठीक है ना। इस बीच में ए लगा देंगे हम, यहाँ पे ए लगा देंगे। और च का इंग्लिश क्या होता है? सी एच, ठीक है, एस ए सी एच, सच, ओके। नेक्स्ट है खल, तो ख का इंग्लिश क्या होता है? के एच, के एच, और यहाँ पे कोई भी मात्रा नहीं है तो हम क्या करेंगे, ए लगा देंगे, ए एल, खल, ओके। नेक्स्ट है जल, ज का इंग्लिश क्या होता है? जे, कोई मात्रा नहीं है फिर भी हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, ए, और ल का इंग्लिश एल, जल, ओके। नेक्स्ट है फल, फ, फ का इंग्लिश क्या होता है? पी एच, पी से प होता है और पी एच से प होता है, तो पी एच, अब यहाँ पे कोई मात्रा नहीं है फिर भी हम क्या करेंगे, ए लगा देंगे, तो पी एच ए एल, फल, ठीक है। व नौ वन, अब देखिए वी, व के लिए हम दो इंग्लिश लेटर का यूज़ करते हैं, एक तो वी और एक डब्ल्यू। तो यहाँ पे हम वी का यूज़ करेंगे, वी से हो गया व, और यहाँ पे ए की मात्रा लगा, यहाँ पे कोई मात्रा नहीं है तो ए लगा देंगे, ए और एन, क्या हो गया वन। बल, ब का अंग्रेजी हो गया बी, यहाँ पे ए लगा देंगे, बी ए एल, बल, ओके। नेक्स्ट है चक, सी एच से होता है च, ए और ख का इंग्लिश हो गया के एच, चक, ओके। दल, द का इंग्लिश हो जाएगा डी, यहाँ पे ए लगाएंगे, ए और फिर एल, दल। ओके, झ का इंग्लिश होता है जे एच, जे से ज होता है और जे एच से झ होता है, जे एच ए टी, झट। उसके बाद है मन, एम से म, पहले एम लिखेंगे फिर ए लगाएंगे, एम ए एन, मन। उसके बाद है बस, बी से ब, बी ए एस, बस। पढ़, पी ए और डी एच से ढ होता है, डी एच से ढ, पी ए डी एच, पढ़। उसके बाद है मत, एम ए लगाएंगे, ए और त का इंग्लिश होता है टी, यहाँ हो जाएगा टी, मत। ओके, च का इंग्लिश क्या होता है? सी एच, मात्रा नहीं है फिर भी हम ए लगा देंगे, सी एच ए डी एच, चढ़। पथ, पी ए टी एच, पथ। ओके, नेक्स्ट है रथ, आर ए टी एच, रथ। घर, घ के इंग्लिश क्या होता है? जी एच, जी एच ए और र का आर, घर। बढ़, बी ए डी एच, बढ़। चल, सी एच ए एल, चल। के ए आर, कर। उसके बाद है यस, वाई ए और तालम पे क्या होता है? S H, Y A S H, yes. उसके बाद है क, के ए एच, क। Sir, S A R, sir. Roman में हम ऐसे लिखते हैं सर, ठीक है, लेकिन इंग्लिश में एस आई आर होता है सर। ओके, उसके बाद है रख, आर ए के एच, रख। नल, एन ए एल, नल। ओके, उसके बाद है धन, डी एच ए एन, धन। उसके बाद लिखा है अब, पहले लिखेंगे ए, फिर ए और बी, अब। नेक्स्ट है हल, ह का अंग्रेजी क्या होता है? एच ए का मात ए लगाएंगे और फिर एल, हल। नर, एन ए आर, नर, छल। अब छ का इंग्लिश क्या होता है? C H, C double H होता है, sorry, C double H A L, छल। ओके, फिर यहाँ लिखेंगे डबल ए बी, अब पढ़, पी ए डी एच, अब पढ़। सच का, एस ए सी एच, सच, के ए एच का, सच का। जल भर, जे ए एल, जल, बी एच ए आर, भर, जल भर। बस कर, बी ए एस, रोमन में हम ऐसे लिखते हैं बी ए एस बस, लेकिन अंग्रेजी में बी यू एस लिखते हैं इन इंग्लिश में, इंग्लिश में, ठीक है, बी यू एस बस, बी ए एस बस, के ए आर कर, बस कर। डर मत, डी ए आर डर, एम ए टी मत, डर मत। हल रख, एच ए एल हल, आर ए के एच रख, हल रख। फल चक, पी एच ए एल फल, सी एच ए के एच फल चक। झट चल, जे एच ए टी झट, सी एच ए एल झट चल। नल पर चल, एन ए एल नल, पी ए आर पर, सी एच ए एल नल पर चल। ओके, रथ पर चढ़, रथ कैसे लिखेंगे? आर ए टी एच रथ, पी ए आर पर, सी एच ए डी एच चढ़, रथ पर चढ़। नट खट मत बन, एन ए टी नट, के एच ए टी खट, एम ए टी मत, बी ए एन बन, नट खट मत बन। झटपट मत कर, जे एच ए टी झट, पी ए टी पट, एम ए टी मत, के ए आर झटपट मत कर। बस इतना ही था। तो कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर लीजिएगा और पहली दफ़ा इस चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी को मिलता रहे। ये तो पार्ट वन था, इसके बाद कंटिन्यू part two, part third, part four, ऐसे ही कंटिन्यू हर एक मात्रा वाला। अभी दो लीटर का है, फिर अगले तीन शब्दों का आएगा, फिर चार, फिर पाँच शब्दों वाला, ठीक है। तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और हाँ, आप अगर कमेंट करना चाहते हैं तो इन्हीं में से कोई पांच शब्दों का इंग्लिश लिख के कमेंट कर दीजिएगा। ओके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, thank you so much.